हम दशमलव यानी डेसिमल संख्याओं का व्यवकलन यानी सब्ट्रैक्शन करेंगे। एक प्रश्न लेते हैं। मान लीजिए कि प्रश्न है पाँच पाँच दशमलव सात तीन, फाइव पॉइंट सेवन थ्री घटा माइनस दशमलव ज़ीरो आठ दो एक। इसे हल करना है। अब ध्यान दें कि दशमलव संख्याओं के लिए सबसे पहले क्या करना है। मैंने वैसे गलती से ऐसे लिख दिया, हमें इन डेसिमल्स को अलाइन करना होता है, मतलब ये डेसिमल इसके नीचे होगा ये वाला डेसिमल। मैं तो हमेशा ऐसे ही करता हूं, आप भी ऐसा ही कीजिएगा। मैं इसे थोड़ा स्पष्ट कर देता हूं। तो ये है पांच दशमलव सात तीन, डेसिमल को लगाता हूं यहां, दशमलव जीरो आठ दो एक। कुछ लोग दशमलव से पहले जीरो लगाना अच्छा मानते हैं, डॉक्टर्स का भी ये मानना है ऐसा लिखने से दवा की मात्रा में गलती होने के चांसेस नहीं रहते। तो अब दशमलव के नीचे दशमलव लिख दिया, अब हम घटाएंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। दशमलव संख्याओं को घटाने में ये याद रखें कि अगर हमें यहां सब्ट्रैक्ट करना है इसे, जैसे यहां 21 है, इस दो और इस एक को किसी अंक में से घटाना है तो हम इस खाली स्थान में से इसे नहीं घटा सकते। इसके लिए हमें यहां दो जीरोस और लगाने होंगे और इनको लगाने के बाद इस संख्या के मान पर इससे कोई अंतर नहीं पड़ेगा। अब इस तरह यह बन गया लेवल चार का प्रश्न। तो सबसे पहले अब हमें यह देखना है कि ऊपर वाली संख्या का कोई अंक नीचे वाली संख्या के किसी अंक से छोटा या कम ना हो। यहां तो ऐसे कई हैं, जीरो कम है एक से, जीरो इस दो से छोटा है, तीन कम है आठ से, तो हमें उधार लेना होगा, बोरो करना होगा। कुछ लोग बोरो करते रहते हैं और साथ ही घटा भी करते जाते हैं। मैं आपको एक और तरीका बताता हूं। मैं पहले सारी बोरोइंग कर लूंगा पहले ही। तो ऐसा करते हैं, शुरू करते हैं यहां से, सबसे दाएं वाले अंक से जीरो कम है एक से, तो इसे बना दिया हमने दस। लेकिन इसे दस बनाने के लिए मुझे कहीं से एक उधार लेना पड़ेगा। बाईं तरफ देखते हैं जीरो के, आप बताएं क्या हम इस जीरो से एक बोरो कर सकते हैं? नहीं, मेरा बोरो करने का तरीका अलग है। कुछ लोग आपको इस जीरो से एक बोरो करने के लिए कह सकते हैं, लेकिन मैं उधार लूंगा एक इस तीस में से। ये तीस है, ये यहां है तीन और जीरो, इसमें से एक उधार लेने के बाद ये हो जाएगा उनतीस। तो हमने तीस में से एक उधार लिया इसे दस बनाने के लिए। एक बार फिर ऊपर वाले अंकों को चेक कर लेते हैं कि ये सब नीचे के सभी अंकों से अब अधिक हैं या नहीं। दस अधिक है एक से, नौ बड़ा है दो से, दो अधिक नहीं है आठ से, तो हमें फिर बोरो करना होगा। तो अगर हम उधार लेते हैं तो दो हो जाएगा बारह।
और ये सात जहाँ से हमने बोरो किया है एक, वो हो जाएगा छह। एक बार फिर चेक करते हैं। दस अधिक है एक से, नौ अधिक है दो से, बारह अधिक है आठ से, छह अधिक है ज़ीरो से और पाँच भी अधिक है ज़ीरो से। तो बोरोइंग या उधार लेने की क्रिया पूरी होने के बाद अब करते हैं सब्ट्रैक्ट, जो बहुत ही आसान है। अब दस घटा एक नौ, नौ घटा दो हो गया सात, बारह घटा आठ चार, छह घटा ज़ीरो छह, पाँच घटा ज़ीरो पाँच। अब इस दशमलव को लिखते हैं यहाँ, ये है हमारा उत्तर। पाँच दशमलव सात तीन घटा शून्य दशमलव शून्य आठ दो एक बराबर है पाँच दशमलव छह चार सात नौ, और ये हो गया। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। एक और प्रश्न लेते हैं, एक और उदाहरण लेंगे। आठ एट, ऊपर कुछ जगह छोड़ देता हूँ बोरो करने के लिए। आठ दशमलव दो पाँच घटा minus zero point zero one zero five. तो सबसे पहले हमने क्या करना है? बिल्कुल ठीक, दशमलवों को सीधी रेखा में लिखना है। चलिए करते हैं। तो ये है आठ दशमलव दो पाँच और ये ज़ीरो दशमलव ज़ीरो एक ज़ीरो पाँच। देखिए मैंने डेसिमल के नीचे डेसिमल को रखा है। अब दाईं तरफ़ ज़ीरो लगाते हैं, क्योंकि इस ज़ीरो और इस पाँच को किसी संख्या में से तो घटाना ही है। अब करते हैं बोरो, उधार लेते हैं। पहले चेक करते हैं कि ऊपर लिखे अंक इनके नीचे लिखे अंक से अधिक हैं या नहीं। देखिए ये ज़ीरो कम है पाँच से, तो उधार लेना पड़ेगा, बोरो करना पड़ेगा। तो उधार लेना है तो ज़ीरो से तो नहीं ले सकते, इस पूरे पचास में से बोरो करना होगा। तो ये है पचास, इसमें से एक बोरो करेंगे तो ये हो जाएगा उनचास, तब ये ज़ीरो बन जाएगा दस। ठीक, मैंने एक बोरो किया फिफ्टी से कि ये दस बन जाए। फिर से चेक कर लेते हैं। दस अधिक है पांच से, नौ भी बड़ा है ज़ीरो से, चार बड़ा है एक से, दो अधिक है ज़ीरो से, आठ अधिक है ज़ीरो से। तो अब हम घटा सकते हैं। दस घटा पांच होता है पांच, नौ घटा ज़ीरो नौ, चार घटा एक तीन, दो घटा ज़ीरो दो, आठ घटा ज़ीरो आठ। यहां डेसिमल को ले आते हैं नीचे।
अगर आप लेवल चार के प्रश्न हल कर लेते हैं तो बस यहाँ डेसिमल को सीधी रेखा में रखना है, ज़ीरो लगाने हैं, बाकी सब वैसा का वैसा ही है। सब्ट्रैक्शन में लोगों से बोरो करते समय गलती हो जाती है, लेकिन मेरा तरीका कुछ अलग है जो अक्सर स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता। सामान्यतः उधार लेना और घटाना लोग साथ साथ ही करते हैं, लेकिन पहले से बोरोइंग कर लेना मुझे आसान लगता है। इस उदाहरण में देखिए कि किस तरह से मैंने इस ज़ीरो को दस बनाया। मैंने यहाँ ज़ीरो से बोरो नहीं किया। मुझे वो ठीक नहीं लगता कि आप ज़ीरो से उधार नहीं ले सकते। मैंने उधार लिया इस पचास में से, जो रह गया उनचास। समझे आप? एक और प्रश्न लेते हैं। यदि हम लें दो दशमलव छह चार घटा शून्य दशमलव शून्य चार आठ छह, तो पहले डेसिमल्स के नीचे डेसिमल्स लाएँगे। दो दशमलव छह चार और ये है दशमलव ज़ीरो चार आठ छह। दशमलव के नीचे दशमलव हो गए, जीरोस लगाते हैं यहाँ, यहाँ पर है एक जीरो आ गया। बोरो करेंगे, इसे दस बनाना है। उधार नहीं ले सकते जीरो से तो उधार लेना पड़ेगा चालीस से, तो ये चालीस रह जाएगा उनतालीस, जगह लगता है कम पड़ गई। तो दस अधिक है छह से, नौ अधिक है आठ से, तीन अधिक नहीं है चार से, तो इस तीन के लिए बोरो करना होगा। तो ये तीन बन गया तेरह, छह रह गया पांच, ये अच्छा नहीं दिख रहा, आ, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो अब ये दस अधिक है छह से, नौ अधिक है आठ से, ये तेरह ऊपर होना चाहिए इस तीन के, तेरह अधिक है चार से और पांच अधिक है जीरो से। अब सब्ट्रैक्ट करेंगे, घटाएंगे, दस घटा छह चार, नौ घटा आठ एक, तेरह घटा चार नौ, पांच घटा जीरो पांच, दो में से कुछ नहीं घटाया तो ये रहा दो, नीचे ले आएंगे इस दशमलव को, तो दो दशमलव छह चार घटा दशमलव जीरो चार आठ छह बराबर है दो दशमलव पांच नौ एक चार। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। अब आप दशमलव संख्याओं को भी आसानी से सब्ट्रैक्ट यानी घटा कर सकते हैं।